S.C.H.T.1 को समाप्त किये जाने सहित कुल साथ सुत्री मांगो को लेकर स्वन उत्थान समीती की सदस्यों ने बुद्वार को नगर नेगम परिसर इस्थीत रानी लशिंबाई पार्क में हाथ पर काली पट्टी बांध कर धरना दिया। धरने पर बैठे समीती की सदस्यों ने जातीगत आरक्षन को समात करने सहित बिभीन मांगो को लेकर बिरोध प्रदशन करके काला दिवस मनाया। गुरकपो नियू सन्वादाता से बात करते हुए सौन उत्था समेती अध्यक्ष अवदेश कुमान मिश्रा ने बताया कि साथ सुत्री मांगो को पूरा करने के लिए 9 जुलाई को भारत बंद का आहवान भी किया गया है। सभी आलक्षन विरोधी संगठन और कुछ राजनेतिक पार्टियां भी भारत बंद में हमें समर्थन दे रही हैं। उन्होंने कहा। समझती मांगे हमारी हैं कि जातिकत आरक्षण खतम किया जाए। यह सी एस्टी एक्ट खतम किया जाए। पर्मोसन में आरक्षण पर ततकाल रोक लगाई जाए। पुरानी प्रेंसन नीत बहाल किया जाए। कि किसानों के लिए पूरे भारत देश में अलग अलग पर देशों में अलग अलग परिशितियां हैं। इसके लिए किसी आयोग बना करके सर्वे करा करके एक नई किसी नीत बनाई जाए। काला दिवस मना रहे हैं। पूरे देश में आज काला दिवस मना जाएं। कल भारत बंद भी वहगा। आज काला दिवस है, कल भारत चुकी काला दिवस हर साल बना जाता है, इसलिए इसको टाला रही जा सकता था, और कल भारत बंद है, सारे आरक्षण विदोजी संक्टन, कई दर्जन राजमेटिक संक्टनों ने हमें समर्थन दिया है, आज गोड़कूर में आपके सामने समिती के प्रजे सद्यक्ष विजय नरायन मिस्राजी बैठे हुए है, अखल भारती ब्राहमर एकता परिशत के गुड़्डू मिस्राजी संक्टन, मिस्राजी बैठे हुए है, भारती विद्वत समाज के भारती विद्वत समाज के भाई रभी बर्जे स्पांडे जी वे ते वे है